ये है class six English New Gems Ratna Sagar lesson number three, lesson name making friend. ये स्टोरी नाइनटीन सेंचुरी की है, जो कि न्यू इंग्लैंड की स्टोरी है। यहाँ पर चार सिस्टर हैं। एक है टोम्बॉयज जो, यानी लड़कों की तरह बिहेव करने वाली जो, ब्यूटीफुल मैग, फ्रेल यानी दुबली पतली बेथ, एमी है जिसके कर्ली हेयर हैं। ये चार सिस्टर हैं जो कि छोटी बच्ची थी पहले, अब ग्रो हो चुकी हैं, बड़ी हो चुकी है वुमेन्स में। अब इनकी जो फादर हैं वो वार पे जा चुके हैं, एक लड़ाई लड़ने गए हुए हैं। इनका परिवार थोड़ा गरीब है, फिर भी इस, इस गरीबी में भी वो संतुष्ट हैं और खुश हैं। ये हमेशा दोस्त बनाना पसंद करते हैं, दूसरों की मदद करना पसंद करते हैं। क्या ये सिस्टर अब एक दोस्त बना पाएंगे, दोस्ती कर पाएंगे अपने पड़ोसी के साथ जो वो अकेला रहता है? तो इस ड्रामेटिकल वर्जन को हम देखेंगे कि इसमें क्या लिखा हुआ है, जो कि लिखा हुआ है, लिया हुआ है लिटिल वुमेन एक्सट्रैक्ट से। इसमें पहले जान लेते हैं कि कैरेक्टर कौन-कौन है। यहाँ पर जो और मैग, ये दो सिस्टर हैं जो कैरेक्टर हैं, जिनको मार्च सिस्टर भी कहा गया है, यानी ये मार्च सिस्टर इनके सरनेम है। यहाँ पे नेक्स्ट है लोरी। लोरी एक बॉय है जो कि उनका पड़ोसी है। उसके ग्रैंडफादर हैं, लोरी के ग्रैंडफादर जो कि जिनका नाम है मिस्टर लॉरेंस। एक मेड है यानी नौकरानी जो कि लॉरेंस के घर में काम करती है। यहाँ पर सीन फर्स्ट स्टार्ट होता है, यानी कि यहाँ पे एक स्टेज शो हो रहा है जिसमें एक पर्दा उठता है, इस तरीके से ये पूरी कहानी दिखाई जा रही है। तो सीन फर्स्ट में क्या है कि सीन फर्स्ट में ये दिखा रहे हैं कि एक ड्राइंग रूम का सीन है। एक रूम में दो सोफे रखे हुए हैं उसी रूम पर, दोनों एक दूसरे के अपोजिट साइड हैं। दो चेयर भी रखी हुई हैं, एक कपबोर्ड है जहाँ पर सामान रख सकते हैं, एक लार्ज कॉफ़ी टेबल है। उन्हीं के बीच, सोफे के बीच एक फायर प्लेस है जहाँ पर आग जलाई जाती है और एक सुंदर सी चमकीली आ-, आग वहाँ पर जल रही है। सोफा और चेयर दोनों एक सुंदर से कपड़े से ढके हुए हैं, पर दोनों के जो जिस कवर से वो, अ, कवर्ड है, जिस कपड़े से वो कवर्ड है, उनका जो कलर है थोड़ा ढल चुका है। विंडो यानी खिड़की के जो पर्दे हैं वो क्रिम्सन कलर के हैं, थोड़े ब्राइट हैं पर उनका भी कलर अब डल हो चुका है। The effect is one of shabby but gentle poverty, यानी यहाँ पर वो ऐसे माहौल में भी एक सोशली लाइफ अच्छे से जी रहे हैं। इतनी पैसा ना होने के बाद भी फिर भी वो ऐसे जी रहे हैं जैसे, अ, अमीर लोग जीते हैं, मतलब उनकी तरह बिहेवियर, मतलब उनका जो घर है उस तरीके का ही है, चाहे पुरानी इस्तेमाल कर रहे हों पर सही वे में कर रहे हैं उनको इस्तेमाल। A young girl is reading on one of the sofa, एक सोफे पर, उन्हीं में से एक सोफे पर एक गर्ल है जो कि बुक पढ़ रही है, उसके फीट फायर की तरफ है और ये लड़की है मैग।
She look up another young girl, वो देखती है कि कोई दूसरी लड़की उसके पास आ रही है जिसने रबर बूट्स पहने हुए हैं, एक हुडेड कैप है। हुडेड कैप एक तरीके से ये है, आप देख सकते हो यहाँ पर, जो एक चोगे की तरह होता है, इसको पहना हुआ है उसने। उसके एक हाथ में झाड़ू है, ब्रूम यानी झाड़ू है, और दूसरे हाथ में सोवल है। सोवल खोदने के लिए यूज होता है। मैग पूछती है उससे, संसार में ऐसा क्या है, अब तुम क्या करने जा रही हो जो, कि वर्ल्ड में अब तुम क्या करने जा रही हो? जो कहती है मैं कुछ एक्सरसाइज करने जा रही हूँ। ये बात वो स्माइल करते हुए कहती है। मैग थोड़ी डरी हुई सी कहती है, एक्सरसाइज इतनी ठंडी दिनों में, ऐसे ठंड वाले दिन में तुम एक्सरसाइज करने जा रही हो? तो जो कहती है कि तुम यहीं पर बैठो, अपनी इवेनो यानी एक नोवेल है, हिस्टोरिकल नोवेल है जो कि विलफ्रीड ने लिखी है, उस नोवेल को आप पढ़ो, अपने पैर को सेको, पर मैं तो जाऊंगी, मैं जा रही हूँ। जो यहाँ से चली जाती है और मैग उसको देखती रहती है घूर कर। मैग भी अपने जो मैग है वो अपने कंधों को हिलाती है और कहती है, ये लड़की यानी जो को कह रही है वो, ये जो कभी भी शांत नहीं बैठती, एक मिनट के लिए भी शांत नहीं बैठ सकती है, देखना ये जल्दी ही वापस आ जाएगी, कंप्लेनिंग करेगी ठंड के बारे में, मुझे बताएगी कैसे उसके पैर, ईयर, फिंगर सभी जम चुके हैं और जल्दी ही हार मान लेगी वो। फिर थोड़े ही समय बाद, कुछ ही समय बाद जो फिर से वापस वहीं पर आती है, एक एक्साइटमेंट उसके चेहरे पर होता है। जो कहती है मैग से, do you know where I am going now, तुम्हें पता है मैं कहाँ जा रही हूँ? मैग कहती है, वो मैग उसकी तरफ देखती है और थोड़ी सी डर जाती है, स्टार्टल यानी डर जाती है, सरप्राइज हो जाती है। मैग कहती है, ओ it's you, अच्छा ये तुम हो, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था, क्या मैटर है, क्या बाहर बहुत ठंड है? जो कहती है, नोट अ बिट, इतनी भी ज़्यादा नहीं, मैंने सारी स्नो को ख़त्म कर दिया है, मतलब क्लियर कर दिया है साफ, रास्ता भी, रास्ते को भी साफ कर दिया है झाड़ू लगाकर। Have you, वो कहती है कि क्या तुमने लॉरेंस को देखा है जो सामने वाले एक आलीशान महल में रहता है, जो कि हेड यानी हमारी घेरे के दूसरी तरफ है, मुझे चिंता है कहीं वो चला ना जाए। अब वो ये ऐसा क्यों कह रही है, वो उसके, उसके लिए बताएंगे कि वो ऐसा क्यों कह रही है कि मुझे डर है कि वो चला ना जाए। फिर कहती है, और maybe his grandpa does not know what good for him, मुझे लगता है उसके ग्रैंडपा को पता भी नहीं है उसके लिए क्या अच्छा है। Keep him shut all day, हमेशा उसको बंद रखते हैं, उसे कोई ना कोई ऐसा चाहिए, एक यंग पर्सन चाहिए जो उसके साथ रह सके, उसके साथ टाइम बिता सके, उसका गुड माइंड हो और वो बता सके कि, कि ग्रैंडपा को क्या करना है।
मतलब वो खुद को कह रही है कि मेरा एक अच्छा दिमाग है और मैं उनके ग्रैंडपा को जाकर कहूँगी कि क्या करना चाहिए। सीन टू स्टार्ट होता है, कर्टेन यानी पर्दा उठता है, लॉरेंस विंडो पर खड़ा है यहाँ पर, जो एक स्नो बॉल बनाकर एक हाथ से थोड़ी सी स्नो को इकट्ठी कर कर उसकी तरफ फेंकती है। लोरी भी टर्न अपना चेहरा घुमाता है, अपना हेड घुमाता है और जो को देखता है। जो कहती है how do you do, how do you do, आप कैसे हो, आप बीमार तो नहीं हो। लोरी कहता है एक क्रोकिंग वॉइस में, एक हिचकिचाती हुई वॉइस में कि मुझे थोड़ी सी ठंड लगी हुई है और मुझे एक हफ्ते के लिए घर में ही रहना है, अंदर ही रहना है। जो कहती है I am sorry, मुझे माफ़ करना, क्या तुम खाली समय में अपने आप को बिज़ी रखने में क्या करते हो, क्या तुम बुक पढ़ते हो? लोरी कहता है नोट मच, नहीं इतना नहीं, they will not let me, वो मुझे नहीं पढ़ने देते। जो can not someone to read to you, क्या तुम्हारे लिए कोई पढ़ता है? कोई पढ़ नहीं सकता। तो लोरी कहता है grandpa does some time, grandpa कभी कभार मेरे लिए पढ़ते हैं, पर उन्हें मेरी बुक की जो, but my books does not interesting, मतलब मेरी बुक की जो स्टोरीज हैं वो उनको इंट्रा इंटरेस्ट नहीं करती और मैं भी बार बार उनसे पढ़ने के लिए नहीं कहता, हर बार नहीं बोलता उनसे। Joe have some come and see you then, क्या तुमसे कोई मिलने आता है तुम्हें देखने के लिए? लोरी कहता है there is not any one, यहाँ पर कोई नहीं है जो मुझे देखने आए, पर बॉयज़ भी जो है बहुत ज़्यादा शोर मचा मचाते हैं और मुझे ये पसंद नहीं है। जो कहती है कि it's not there some nice girl, क्या यहाँ पे कोई अच्छी लड़की नहीं है जो तुम्हारे लिए पढ़ सके और तुम्हें तुम्हारा जो टाइम है वो उसे बिजी कर सके। लोरी कहता है don't know any, मैं नहीं जानता किसी को। तो जोए थोड़ी हंसती हुई कहती है you know अस, क्या तुम हमें जानते हो? लोरी कहता है ज़रूर मैं जानना चाहूँगा, क्या तुम अंदर आओगे प्लीज़? तो जो कहती है I am not quite, मैं बिल्कुल भी शांत नहीं रहती, मैं बहुत ही अच्छी हूँ, बट I will come, मैं आऊँगी, पर मैं इसके बारे में अपनी मदर से पूछूंगी, मैं उससे पूछूंगी या फिर कि मैं वहाँ पे आ सकती हूँ या नहीं। बस तुम ऐसा करो, अपनी विंडो को बंद करो एक अच्छे लड़के की तरह, मैं वापस अभी आती हूँ। सीन थर्ड स्टार्ट होता है, पर्दा उठता है फिर से, स्टेज की वजह से ये शो चल रहा है कि पर्दा उठ रहा है, एक यंग बॉय यानी वही है लोरी, वो एक एक्साइटमेंट में उनके उसके दिमाग में कुछ आइडिया चल रहा है कि कोई उसका साथ आज साथ टाइम व्यतीत करने वाला है, तो उसी एक्साइटमेंट में वो इधर से उधर घूम रहा है डोर पर कि कोई आने वाला है। इतने में ही दरवाजे पर बेल रिंग होती है कुछ दूरी पर, वो लड़का रुक जाता है उसी पोजीशन पर जहाँ पर वो खड़ा था और सुन रहा होता है अपने सिर को घुमाकर कि कोई बोलने वाला है कुछ। उसकी जो मेड है, लोरी की जो मेड है, वो जाती है दरवाजे पर और दरवाजे पर जाकर फिर बोलती है कि कोई एक लड़की आई है आपको देखने के लिए। लोरी कहता है बिल्कुल ऑल राइट, ठीक है, उसे आने दो, ये मिसिस जो होंगी।
मिस जो होंगी, जो अपेयर्स मतलब जो आती है, उसके पास एक डिश है एक हाथ में, जो डिश कवर्ड है। बेथ की थ्री किटन्स भी हैं उसके पास, अपनी सिस्टर की तीन किटन्स हैं दूसरे हाथ में। जो बोलती है here I am bag and baggage, मैं यहीं हूँ, ठीक है। बैग एंड बैगेज मतलब मेरे पास बहुत सारा सामान है, जो जिस जिस चीज़ों की हमें ज़रूरत है वह सब चीज़ मेरे पास है। मदर ने मेरा प्यार, मेरा मदर ने अपना प्यार भेजा है और वो बहुत ही खुश होंगी, आ, मतलब खुश हुई कि मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकती हूँ। मैग ने भी तुम्हारे लिए कुछ भेजा है, कुछ ले जाने के लिए मुझे दिया है। ये दिया है ब्लैक मेंज, ये एक डिश है, एक डेजर्ट है जिसका नाम ब्लैक मेज है। ये उसकी बहन ने दिया है उसको ले जाने के लिए। बेथ ने, उसकी दूसरी सिस्टर ने दिया है उसे कैट्स, कुछ कैट्स दी हैं जिससे कि वो खुश रख, मतलब थोड़ा कंफर्टेबल फील कर सके। बेथ कह, जो कहती है कि I did not know, sorry I knew you did not laugh at them, you did laugh at them, sorry you knew you did laugh at them. मुझे लगता है कि तुम इन पर हंसोगे, पर मैं इनको मना नहीं कर पाई अपनी सिस्टर को ये लाने से। लोरी स्माइल करते हुए कहता है, स्माइल करते हुए उस ब्लैक मेज जो डिश है उस पर से डेजर्ट वे से कवर को हटाता है और डिश को देखकर कहता है कि कितनी अच्छी डिश है, खाने में अच्छी लगेगी। जो कहती है tell the girl, tell the girl मतलब यहाँ पे गर्ल कह रही है वो मेड को, कि उस मेड से कहो कि इसको अलग रख दी, ये चाय के साथ आपको पीनी होगी, ये बहुत ही स्मूथ है, ये बहुत ही आसानी से आपके गले से उतर जाएगी बिना आपको हर्ट करे आपके गले को। मैं यहाँ पे तुम्हें तरीके से इंटरटेन या फिर आपको आपका मन बहलाने आई हूँ। शैल I read aloud, क्या मैं आपके लिए पढ़ सकती हूँ? तो लोरी कहता है thank you, if you did not mind, अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो मैं थोड़ी और बात करना चाहता हूँ आपसे। जो कहती है नोट अ बिट, ज़्यादा नहीं, I can talk all day, मैं पूरे दिन बात कर सकती हूँ। बेथ से I never know when to stop, मेरी बहन कहती है बेथ कि मुझे नहीं मुझे नहीं पता कि मुझे कब रुकना है, मैं बस बोलती रहती हूँ। लोरी एनिक्सियली थोड़ी चिंता में कह, चिंता टेंस, एक चिंता वाली स्थिति में बोलता है कि बेथ, अच्छा बेथ ने कहा, बेथ वही है जो रोसी कलर के कपड़े पहने हुए होती है, घर पर रहती है ज़्यादातर समय, और उसके हाथ में एक लिटिल छोटी सी बास्केट भी रहती है। जो कहती है yes she is my girl, ये ये वही गर्ल है, ये मेरी सिस्टर है, बहुत अच्छी है वो भी। लोरी फिर कहता है और जो सुंदर सी है, लोरी कहता है कि प्रिटी वन is Meg, जो मैग है वो जो सुंदर है वो मैग होगी, और जिसके कर्ली हेयर है वो एमी होगी। जो सरप्राइज हो जाती है, हैरान हो जाती है ये बात को सुनकर। वो कहती है how did you find out that, तुम्हें कैसे पता चला? लोरी कहता है Why you see I often hear you calling to one another मैंने आपको एक दूसरे से को बोलते हुए देखा है और सुना हुआ है एक दूसरे के नाम। I can not help looking over at your house मैं अपने आप को रोक नहीं पाता आपके घर में देखे हुए। क्यों <coughs> मैं माफ़ी चाहता हूँ कि इस चीज़ के लिए कि मैं बिना आपकी इजाज़त के ऐसे देखता हूँ, पर आप सब कभी कभार जो है अपने जो पर्दे हैं उसको ढकना भूल जाते हैं, जो जिसमें विंडो के पास फ्लावर्स भी हैं और कुछ लैंप्स भी लटके हुए हैं। तो उस पर्दे से मैं आपको देखता हूँ, जैसे ऐसे लगता है जैसे कि कोई पिक्चर हो और आप सभी टेबल के पास अपनी मदर के पास बैठी हुई होती हो। Your face is right opposite आपका फेस जो है बिल्कुल अपोजिट होता है उसके। It look so sweet behind the flower जो फ्लावर्स के पीछे से बहुत ही अच्छा लगता है। I have not got any mother you know मेरे पास और कोई, मेरे पास तो कोई मदर भी नहीं है। मतलब मेरी तो माँ भी नहीं है, आप जानते हो। जो कहती है जेंटली फिर कहती है we will never draw the curtain any more हम कभी पर्दा डालते ही नहीं हैं। I give you leave to look as much as you like मैं बिल्कुल भी नहीं रोकूँगी, आप को इजाज़त है, जब चाहो आप देख सकते हो पर्दे से। I just wish thought instead of peeing you come over and see us मैं, मेरी तो इच्छा यही है कि आप ऐसे देखें ना, आप चाहे तो हमारे घर आ सकते हैं। हमारी मदर बहुत ही अच्छी है और वो भी तुम्हें तुम्हारे आने से वो बहुत ही खुश होगी। हम अच्छा समय व्यतीत करेंगे। Would you will not your grandpa let you क्या तुम्हारे ग्रैंडपा तुम्हें आने देंगे? लोरी कहता है फिर I think he would शायद वो आने देंगे अगर आपकी मदर उनसे कहे, क्योंकि वो भी बहुत अच्छे हैं और वो आ, मुझे जाने देंगे, जो मुझे पसंद है वो करने देते हैं। Pretty much only he afraid I might be bother to stranger बस उन्हें यही चिंता रहती है कहीं मैं किसी स्ट्रेंजर अजनबी के नाक में दम ना कर दूँ। जो कहती है but we are not stranger हम कोई अजनबी नहीं है, हम तो आपके पड़ोसी हैं। We need things you be a bother हम नहीं हम समझते हैं कि आप हमारे, हमें परेशान बिल्कुल भी नहीं करेंगे। We want to know you हम भी आपको जानना चाहते हैं। लोरी कहती है, कहता है अब come down and see you our library चलो अब मेरे साथ हमारी लाइब्रेरी देखते हैं। ग्रैंडपा बाहर हैं, आपको डरने की भी कोई ज़रूरत नहीं है किसी से। जो कहती है टॉसिंग आउट हर हैंड अपने हाथों को हिलाते हुए कहती है कि मैं तो किसी से डरती नहीं हूँ। अब सीन फोर स्टार्ट होता है, चौथा सीन क्या है? The curtain rise अब फिर से पर्दा उठ रहा है। सीन दिखा रही है कि सीन क्या है। लाइब्रेरी का सीन है, लॉरेंस के हाउस में लाइब्रेरी है। The room is lined with books room में बुक्स ही बुक्स हैं। There are picture and statues कुछ पिक्चर्स भी हैं स्टैचूज भी हैं। Distracting little cabinet full of coin और क्यूरियोसिटीज और बहुत सी अनयूजुअल इंटरेस्टिंग थिंग्स हैं, बहुत सी चीज़ें भी रखी हुई हैं जो इंटरेस्टिंग लग रही हैं उसे। उसी दीवार पर एक पोर्ट्रेट में एक हैंडसम मैन की तस्वीर, हैंडसम ओल्ड मैन की तस्वीर लगी हुई है। मेड वहाँ पर आती है, मेड कहती है the doctor to see you sir, मतलब लॉरेंस से कहती है कि डॉक्टर आपसे मिलने आए हैं। लोरी भी वहाँ से चला जाता है, जो को वहीं छोड़ देता है और चला जाता है डॉक्टर के पास, जो वहीं पर खड़ी हुई है और उस ओल्ड जेंटलमैन की तस्वीर देख रही है। The door open and someone walk in, कोई मतलब दरवाज़ा खुलता है और कोई अंदर आता है और यही ओल्ड मैन वो थे जो कि पेंटिंग में वो जो देख रही है। His dress and elegant suits, उन्हें सूट पहने हुए थे। Seem surprise to seeing a young girl in the room, वो देखकर थोड़े हैरान हो जाते हैं कि उनके रूम में एक यंग गर्ल है। But before he can say anything to Jo begin speaking without turning, जबकि वो कुछ कहने वाले थे, बस जो से कुछ बोलने ही वाले थे, तभी जो बोल पड़ती है I am sure now that's I should not be afraid of him. मतलब तस्वीर में देखकर वो कह रही है कि तस्वीर में देखकर इंसान को कि मैं, मेरे तो नहीं लगता कि ये इतने डरावने हैं, इनसे डरना चाहिए, ये तो इनकी आंखें तो कितनी दयालु है, इनका चेहरा थोड़ा सीरियस लग रहा है पर इतने डरावने नहीं है, इनकी विल पावर मुझे देखने में अच्छी लग रही है कि इनकी विल पावर अच्छी होगी, पर ये इतने हैंडसम नहीं है जितने कि मेरे ग्रैंडफादर हैं, ये बात भी वो कहती है। फिर कहती है जो ग्रैंडफादर हैं उसके लॉरेंस के, वो कहते हैं इतनी बात सुनने के बाद थैंक यू मैम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, एक रफ सी वॉइस में वो कहते हैं इस बात को। जो अब जो जो है गिव्स आ सीक्वल ऑफ डिसमेरी, मतलब एक रिएक्शन देखती देती है। वो रिएक्शन कैसा है, मतलब थोड़ी हैरानी से में एकदम सरप्राइजली वो रिएक्शन देती है। हर हैंड क्लैप, मतलब उसका हर हैंड क्लैप उसमें वो अपने हाथों को अपने माउथ पर लगा लेती है। यहाँ पर क्लैप का मतलब ताली बजाना नहीं है, यहाँ पर वो अपने हाथ को अपने माउथ पर लगा लेती है, इस तरीके से क्लैप कर लेती है, जैसे हैरान हो जाते हैं देखकर कि एकदम से सरप्राइज हो जाते हैं, तो गर्ल्स इस तरीके से मुंह पर हाथ लगा देती है, अरे ये तो वही है, ठीक है। तो यहाँ पे हाथ लगा के कहती है और देखती है ये तो मिस्टर लॉरेंस ही है, और यहाँ पे पर्दा गिर जाता है। ये स्टोरी यहीं पर फिनिश होती है। तो आपको स्टोरी अच्छी लगी है, तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें ना, और thank you and have a nice day.